ऐसे हाथों में जब कोई बच जाता है तो उसे चमतकार ही कहा जा सकता है और जमनी में ऐसा ही एक चमतकार हुआ हुआ यू कि एरपोर्ट पर एक विमान की एमर्जनसी लाडिंग हुई विमान ने आख पकड़ ली प्लेन दोड़ता रहा आख की लपते उठती रही और विमान में सवार 78 मुसाफिरों की जान अठकी रही बस छू कर निकल गई मौट 78 जिंदगियों के लिए मौट से 17 सेकंड का एंकाउंटर हुआ 17 सेकंड की ये लपतें पूरे विमान को खाक कर जकती थी पर गस्मत विमान में सवार लोगों के साथ थी घटना जर्मनी के स्टुटकाड शहर की है ये विमान बर्लिन से स्टुटकाड के लिए उड़ा था पर हवाई बड़ी पर उतरने से ठीक पहले विमान के लेंडिंग गियर में खराबी आ गई उच देर तक हवा में चक्कर काटने के बाद पाइलेट ने विमान को उतारने की कोशिश की पर सफल नहीं हुआ विमान को उतारने में खत्रा महसूस हो रहा था ऐसे में एरपोर्ट पर इमरजिंसी लेंडिंग की वेवस्था की गई फोम की परत पर विमान उतारने की कोशिशें शुरू हुई फाइर ब्रिगेट की तमाम गाड़ियां तयार कर दी गई किसी भी आपात स्थिती से निबटने के सारे इंतजाम पुख्टा कर लिए गए फिर पाइलट ने विमान को उतारने की कोशिश शुरू की विमान में तिहतर यात्री और क्रू के 5-7-7 सवा थे सभी 78 लोगों की सांसें अटकी हुई थी पाइलट ने बड़ी मुश्किल से विमान को फोम की सथर पर उतारा पर विमान की पहिये ने जैसे ही जमीन को चुआ आग की लपट निकलनी शुरू हो गई एरपोर्ट पर मुझूद सभी लोग सक्ते में आ गए विमान से आग के गोले चूट रहे थे लगा विमान आग की लपटों में समा जाएगा सांसे ही थमी हुई थी कुछ भी अन होनी हो सकती थी आग की लपटें अगर फैल थी तो पूरा विमान इसकी चपेट में आ सकता था पर कुछी पलों में विमान की रफटार थमी और साथ ही थम गया मौत का सांसा आग की लपतें शान हो चुकी थी विमान को तुरंट फाइर ब्रिगेट की गारियों ने खेल लिया और बची खुची आग भी बुझा दी गई इस आदसे के बाद विमान में सवार सभी 78 लोग सुरक्षित थे हलाकि पांच यात्यों की सगमे के चलते तवियत खराब हो गई जब की एक फ्लाइट अटिंडन को अस्पताल में जाच के लिए भेजा गया यहाफसा जर्मनी की सबसे बड़ी एरलाइन्स लुप्ठांसा की खरेलू सेवा पॉन्टेक्ट एर के विमान के साथ हुआ यह विमान 1995 में बना था और 5 अगस 2009 को इसकी आखरी फिटनेस चाच हुई थी उस वक्त इसमें कोई तकनी की खराबी नहीं थी विमान में ठीक लेंडिंग से पहले यह गड़बडी क्यों आई इसकी जाच शुरू हो गई है विमान की सही सलामत लेंडिंग पर पाइलेट की सूजबूज की भी दात दी गई विमान उड़ा रहे 60 साल की कैप्टन के पास 17,000 घंटे से भी ज्यादा उड़ान धरने का अनुभव है लेंडिंग इयर खराब होने के बाद भी उन्होंने कोई जलबाजी नहीं दिखाई विमान में सवार यात्ती उस वक्त का भी खराय हुए थे पर कैप्टन और क्रू मेंबर ने यात्तियों का होसला बढ़ाया और उन पर भरोसा रखने की अपील की आखिर में अपने अनुभव और सूच बूच की बज़ा से सभी यात्तियों को सही सलामत एरपोर्ट पर उतार लिया गया आज तक दो